हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Aim on Target. दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं हिंदी का मॉडल पेपर नंबर तीसरा। ओके, पहला और दूसरा ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। ओके, और साथ ही मैं आपको एक और बात बता दूं कि हमारे इस चैनल पे क्लास नाइन, क्लास टेन और क्लास ट्वेल्व तीनों की पढ़ाइयाँ होती हैं। ओके, क्लास ट्वेल्व का तो क्लास नाइन वालों के लिए जो फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है हमारे चैनल के द्वारा वह है दो दो मॉडल पेपर, साथ ही एक सुपर सीरीज, यानी तीन, टोटल तीन वीडियोस क्लास नाइन के लिए सभी सब्जेक्ट का। क्लास टेन वालों के लिए जो फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है हमारे चैनल की तरफ से वो है पांच मॉडल पेपर सभी विषयों का, इस जिसमें विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, अंग्रेजी और अभी जो सेशन चल रहा है हमारा सीरीज जो चल रहा है वो चल रहा है हिंदी का, इसके बाद संस्कृत का, फिर मैथ का। ओके, और जो ट्वेल्थ क्लास वालों का जो सीरीज शुरू हुआ है उसमें आर्ट्स वर्ग का पांच पांच मॉडल पेपर सभी विषयों का हमारे चैनल के द्वारा फ्री में प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अभी तक अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए और एक अच्छी तैयारी के लिए अपने सफ़र को जारी कीजिए, अगर अभी तक आपने पढ़ाई नहीं शुरू की है तो। ओके, और अगर आपको कोई संबंधित पढ़ाई से कोई भी समस्या हो तो आप हमारे group aim on target, aim on target वाले ग्रुप में जो फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों पे मौजूद है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे दिया है, आप वहां से उसको ज्वाइन कीजिए और हमें पर्सनली कुछ बात पूछना हो तो पूछ सकते हैं। ओके, तो ऑलरेडी आपको ये बात पता है कि हिंदी का जो पेपर है आपका वो तीन भाग में बटा है। पहला एमसीक्यू, ठीक है, पचास नंबर का। उसके बाद ये जो दोनों सेगमेंट है इसमें एमसीक्यू आपको आएगा सौ, करना है कितना पचास। उसके बाद आपको कहानी, कविता और व्याकरण, ठीक है, इन तीनों से आपका पेपर अटैच होगा। मतलब कहानी वाले सेगमेंट से क्वेश्चन होगा, कविता वाले सेगमेंट से क्वेश्चन होगा और व्याकरण वाले सेगमेंट से क्वेश्चन होगा। टोटल कितना क्वेश्चन होगा एमसीक्यू सौ, करना कितना है मात्र पचास। ओके, तो ध्यान में रखिए। और व्याकरण में आप सोचेंगे कि व्याकरण में क्या क्या आएगा, तो मैं आपको एक छोटा सा हल्का सा हिंट कर दूं। संज्ञा, सर्वनाम, ठीक है, विशेषण, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, प्रत्यय, उपसर्ग, ठीक है, संधि, समास, विभक्ति, ये सभी आपको व्याकरण के सेगमेंट हैं, ठीक है। और कहानी में कहानी के कवि कौन है, ये कहानी का लाइन किससे लिया गया है, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो व्याकरण में मेन जो पॉइंट है वो इसी से संबंधित होगा। और इस मॉडल पेपर में तीनों सेगमेंट से मिक्स क्वेश्चन है, यानी व्याकरण का, कहानी का और कविता का। तो आइए आज के पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये है कि लिखा हुआ है कि सब पुराने अच्छे नहीं होते हैं और सब नए खराब नहीं होते हैं। यह उक्ति किससे संबंधित है? विवेकानंद से, रामकृष्ण परमहंस की, या हजारी प्रसाद द्विवेदी की, या कालिदास की? तो इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा कालिदास। देखिए कहानी के लेखक, ठीक है, कहानी के लेखक, थोड़ा मेरे पास जगह का इशू रहता है इसलिए मैं जल्दी जल्दी भी लिखता हूँ और थोड़ा, लेकिन मैं हर चीज़ों को तो बोलते ही रहता हूँ, तो आप चीज़ों को आसान से समझ भी सकते हैं। और जो कविता है, कविता के कौन कवि, इसके नाम आप सबसे पहले कॉपी पे नोट करके याद कर लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम में चार से पांच ऐसे प्रश्न होंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा कि इस कविता के कौन कवि हैं, इस कहानी के कौन लेखक हैं, डायरेक्ट आ जाता है। और पिछले मॉडल पेपर में भी जहाँ तक मैंने आपको बताया ही था ये चीज़। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। लक्ष्मी खाली स्थान कहानी की केंद्रीय पात्र कौन है? ढहते विश्वास, ऑप्शन बी धरती कब तक घूमेगी, सी माँ, या डी नगर। तो इसका सही ऑप्शन है ढहते विश्वास। ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाले क्वेश्चन है, यानी वी वी आई क्वेश्चन, एकदम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिए, नहीं तो वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना है आपको एकदम, और जहाँ तक हो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, क्योंकि हमारा एक मात्र ऐसा चैनल है जहाँ नाइन, टेन और ट्वेल्थ तीनों के कंटेंट एक साथ प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर आपको विश्वास नहीं है तो जाके प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, आपको विश्वास हो जाएगा। आइए, गुणवाचक विशेषण है, इन तीन चारों ऑप्शन में से कौन ऐसा विशेषण है जो गुणवाचक है, मतलब गुण को दर्शाता है? तीन किलो, ऑप्शन बी चार, सी अधिक या अच्छा। तो आपको तो क्लियर दिख रहा होगा, इससे आसान क्वेश्चन क्या हो सकता है? अच्छा ये किसी को गुण बताता है या बुरा, ठीक है, अच्छा बुरा ये सब गुण बता रहा है किसी व्यक्ति का। आइए अगला क्वेश्चन, स्वर संधि का उदाहरण नहीं है। संधि कितने तरह के होते हैं? तो संधि तीन तरह के होते हैं। पहला स्वर संधि, दूसरा व्यंजन संधि, ठीक है, तीसरा विसर्ग संधि। ठीक है, मैं थोड़ा इसको ऊपर कर के लिख दे रहा हूँ, विसर्ग संधि। ओके, बाई चांस पूछ दे कि संधि कितने तरह के होते हैं, तो तीन तरह के होते हैं। कौन कौन? स्वर संधि, ओके, दूसरा व्यंजन संधि और तीसरा विसर्ग संधि। तो इसमें पूछा है स्वर संधि नहीं है, तो इसका सही जवाब है वाक्पति। ठीक है, वागपति, प्र नहीं प, ये नीचे हलंत था। आइए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। सदियों की ठंडी बुझी राख, सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है। यह पंक्ति किसका है? दिनकर का है, निराला का है, महादेवी वर्मा का है या अज्ञेय का है? देखिए अज्ञेय जो है इनका पूरा नाम याद रखिएगा, कितना बार हो एग्जाम में ये पूछ चुका है, मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा, सच्चिदानंद, हीरानंद, वत्सायन, अज्ञेय। ओके, अब क्वेश्चन पे आते हैं। ये जो लाइन है वो किस कवि के द्वारा कहा गया है या किसने इस्तेमाल किया गया है? तो इसका राइट आंसर है दिनकर। इनका पूरा नाम ऑलरेडी आपको पता होना चाहिए, रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है, शॉर्ट में हम लोग इनको क्या बोलते हैं? दिनकर। आइए, पंडित बिरजू महाराज का जन्म कब हुआ था? 1935 में, 1936, 1937 या 1938? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? 1938, 1938। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशुद्ध शब्द है मतलब कौन सही नहीं लिखा हुआ है? तो कौन सही नहीं लिखा हुआ है भाई? तो आपको पता है ये जो लिखा हुआ है श्रृंगार, ये ऐसे नहीं, ये ऐसे होता है श्रृंगार। ठीक है, बाकी ये तीनों सही सही लिखे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैक्स मुलर ने खाली स्थान वर्षा की अवस्था में लिपजिंग विश्वविद्यालय में संस्कृत अध्ययन प्रारंभ किया। 15, 16, 17 या 18 वर्ष की अवस्था में, मतलब किस उम्र के जब वो थे जब उन्होंने अपनी संस्कृत का अध्ययन शुरू किया था? कि कौन? मैक्स मुलर 15 साल के थे कि 16 साल के थे कि 17 के थे कि 18 के थे? तो कितने साल के थे? तो 18 साल के थे। तो क्या किए थे ये? संस्कृत आरंभ किए थे। नेक्स्ट, पढ़ना। फ्रांस का प्रमुख कला केंद्र रहा है कौन? एफिल टावर, अविन्यो, एक और भी दोनों, या इनमें से कोई नहीं? तो question number nine, Avignon. Eiffel Tower तो पेरिस में है भाई, इसका संबंध तो दूसरे चीज से है। नेक्स्ट, जीत जीत मैं निखरत हूँ पाठ की विधा है, मतलब वो पाठ किस चीज की विधा है? साक्षरता, साक्षात्कार, निबंध, कहानी या काव्य। और मैं आपको एक छोटा सा बात बता दूं जो स्टार्टिंग मैंने मैं बताना भूल गया, कहानी का, ठीक है, जितना भी कहानी है उसका एमसीक्यू हमारे वीडियो का अपलोड है। ठीक है, कहानी का जो जितना 12 चैप्टर है उसका एमसीक्यू अपलोड है, प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो लाइक ज़रूर कीजिएगा इस सेशन को, क्योंकि आपको बस कहानी पढ़ना है और एमसीक्यू करना है, उसके बाद आप निश्चिंत होकर परीक्षा देने जाइए।
आइए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, दुर्दंत मानवीय विभीषिका का चित्रण करने वाली कविता है। एक वृक्ष की हत्या, अक्षर ज्ञान, हिरोशिमा या जनतंत्र का जन्म। तो ये हिरोशिमा जो है, इसका ये इस पे आधारित क्वेश्चन पिछले मॉडल पेपर में भी आया था। हिरोशिमा और नागासाकी ये कहाँ का शहर है? तो जापान का शहर है। जापान वहीं जिस पे अमेरिका ने परमाणु बम गिराया था 1945 में। आइए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अधर्म में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग का मतलब जो पहले उपयोग हुआ है। पिछले मॉडल पेपर में भी मैंने इस पे आधारित बहुत ऐसे क्वेश्चन करवाए हैं, तो अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो आप अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। ठीक है, इस मॉडल पेपर को करने के बाद तुरंत जाइए और उन सभी क्वेश्चंस को कॉपी पे नोट डाउन कीजिए और तैयार रहिए कल तीसरे चौथे मॉडल पेपर के लिए। ठीक है, ये तीसरा मॉडल पेपर था, ऑलरेडी आपको पता ही है। तो इसका उपसर्ग क्या हो जाएगा? इसका उपसर्ग हो जाएगा अ प्लस धर्म। नेक्स्ट, लिखाई में कौन सा प्रत्यय है? प्रत्यय मतलब जो पीछे लगे, ठीक है, जो शब्द के पीछे इस्तेमाल होता है। तो लिखाई में कौन सा हो जाएगा आपके हिसाब से? तो आई हो गया। ये इसी तरह क्वेश्चन एकदम आसान आता है, आप लोग बस समझने का फेर है। अगर आप क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये मेरा वादा है। अगला क्वेश्चन है, अति सुधो स्नेह को मार्ग है जही नेक सयाना बांक नहीं, यह पंक्ति किस कवि की है? गुरु नानक, प्रेमधन, रसखान या धनानंद? तो ये धनानंद का था, बहुत फेमस कवि हैं और ये सब पंक्ति आप याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कब हुआ था? 1914, 15, 16 या 17? तो 1916 में नलिन विलोचन शर्मा का जन्म हुआ था। कवि का जन्म याद रखिएगा, आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी के आदि कवि हैं कौन? चंद्रवरदाई, अमीर खुसरो, बिहारी लाल या सहरपाद? तो हिंदी का पूछा है, ध्यान रखना है, गड़बड़ाना नहीं है, चंद्रवरदाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांवरदैया भाषा के सफल कहानीकार हैं? हिंदी, मराठी, गुजराती या राजस्थानी? तो किसके हैं भाई? तो राजस्थानी भाषा के ये सफल कहानीकार हैं, मतलब कहानी वहानी बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, साहित्य के निर्माण में प्रतिभाशाली मनुष्यों की खाली स्थान भूमिका है, कैसी भूमिका है? नगण्य है, निर्णायक है, नकारात्मक है या इनमें से कोई नहीं? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, निर्णायक है, मतलब इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा वेरी, वेरी इंपॉर्टेंट इनकी भूमिका रही है। अगला क्वेश्चन है, रंगपा था क्या जुआरी, व्यापारी, वकील या किसान? ये तो एकदम क्लियर, जो लड़के कहानी पढ़े होंगे तो एकदम सीधे देख के क्वेश्चन को उड़ा देंगे, ठीक है, उड़ा डाला।
क्वेश्चन देखा और उड़ा डाला, तो वही लड़के उड़ाएंगे जो पढ़े होंगे, इसीलिए बोल रहे हैं कि पढ़िए और जो एमसीक्यू अपलोड है उसको कीजिए और लाइक ठोकिए, ठीक है। और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो उसको भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि एक अच्छी तैयारी आप कर पाएँ। और आप Class 10 के बाद आप क्लास ट्वेल्थ में इलेवन में जाएंगे तो वहाँ पे भी आपको सारे कंटेंट बिल्कुल फ्री में मिलने वाले हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, जुआरी था। अगला क्वेश्चन, शुद्ध वाक्य कौन सा है इसमें से? आज की ताज़ा खबर, रोटी ताजी है, दाल अच्छा है, हवा बहता है, कौन सा शुद्ध है, मतलब सही सही लिखा हुआ है? तो रोटी ताजी है। आइए अगला क्वेश्चन, लेखक के घर में मछली कौन खाता था? लेखक, पिता, माँ या बहन? ये मछली वाला कहानी से संबंधित है। तो कौन खाते थे? उनके पिताजी खाते थे, यानी पप्पा खाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक के रिश्तेदार ने बहुत बहादुर पर क्या आरोप लगाया था? तो यार पैसा चुराने वाला आरोप लगाया था, उसके बाद घर छोड़ के चला गया था। ये तो एकदम इजी क्वेश्चन है। बहादुर वाला चैप्टर का एमसीक्यू अपलोड है और सभी चैप्टर्स का कम से कम 40 एमसीक्यू चैप्टर वाइज अपलोड किए हैं। तो अगर आप चाहते हैं एकदम फर्स्ट डिवीजन के साथ साथ अच्छा परसेंटेज लाना, तो हमारे चैनल पे जितना भी वीडियो है Class 10 का, एकदम चैप्टर वाइज साइंस का भी है, सोशल साइंस का भी है, हिंदी का भी है, इंग्लिश का भी है, मैथ का भी है, सबका है, बस आपको करना है। तो मेरे बिना तुम प्रभु पाठ के लेखक कौन है? डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया, कहानी है, उसका लेखक का नाम पूछ दिया, तो कौन होगा भाई इसके लेखक? तो आपका सही जवाब हो जाएगा option number D. Okay, sorry ये पीछे चला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है, राजपुत्र, पवनपुत्र, वनवास या चौराहा। तो क्वेश्चन नंबर 24 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चौराहा। ये तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है। चार है राह जिसका, उसे बोलते हैं चौराहा। आइए अगला क्वेश्चन नंबर 25, अव्ययी भाव समास में खाली स्थान पद प्रधान होता है, कौन? पूर्व पद, उत्तर पद, दोनों या सभी? तो अव्ययी भाव में जो समान होता है, सॉरी प्रधान होता है पद, वो है पूर्व। पूर्व मतलब पहले वाला पद, ठीक है, क्या होता है? प्रधान होता है, मतलब मेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बेरोजगारी का मुख्य कारण क्या है? इस ऑप्शन के आधार पर आपको बताना है। जाति प्रथा, दहेज प्रथा, अशिक्षा या भ्रष्टाचार। तो इस ऐसे टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको पिछले मॉडल पेपर में भी कराया है। जाति प्रथा, भले ही हम बर्बाद हो जाएं लेकिन वोट देंगे तो अपने जाति में ही देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशुद्ध शब्द है, इनमें से कौन सही सही लिखा हुआ है, मतलब शुद्ध लिखा हुआ है? तो कौन शुद्ध लिखा हुआ है? तो अभिलाषा, ठीक है, अभिलाषा यानी इच्छा, एक इस तरह एक तरफ का इसका मतलब हो गया इच्छा। नेक्स्ट क्वेश्चन, धनानंद कवि थे किस तरह के? रीतिमुक्त, रीतिवृद्ध, रीति सिद्ध या छायावादी कवि?
तो ये रीति मुक्त कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एकदम इजी इजी क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं तो घबराना बिल्कुल नहीं है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो पिछले साल का मॉडल पेपर जो एग्जाम में आपका एग्जाम हुआ है, पेपर आया है, उससे आप मिला लीजिए कि क्या ऐसे क्वेश्चन आए हैं, आपको ऑलरेडी भी यकीन हो जाएगा। जन्म से ही पागल है कौन? लक्ष्मी, फम्पाती, सीता या मंगू? तो जौन से पापाती। नेक्स्ट, लेखक को मछली खाने से किसने मना किया था? पिता, माता, भाई बहन। और राइट आंसर क्या हो जाएगा? माँ ने। अगला क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज खाली स्थान साल के थे तभी उनके पिता का देहावसान, देहावसान का मतलब मृत्यु, मृत्यु हो गया था। साढ़े नौ, दस, बारह या तेरह? तो साढ़े नौ, ठीक है, नौ भी लिखा हुआ एग्जाम में आ सकता है तो घबराना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी विवेकानंद ने वेदांतियों का वेदांती किसे कहा है? टी सी इलियट को, दयानंद सरस्वती को, मैक्स मुलर को या राजा राम मोहन राय को? ये भी आई, भी आई क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये एग्जाम में आ चुका है। तो किसे कहा है? तो मैक्स मुलर को, ठीक है, ये भी भी आई क्वेश्चन है, मैंने हिंट कर दिया है आपको। अब आपके ऊपर है कि आप याद कीजिएगा कि नहीं कीजिएगा। आगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, दही वाली मगमा, ठीक है, अम्मा होना चाहिए यहाँ पे, पाठ के लेखक हैं श्रीनिवास, सांवर दैया, सुजाता, या इनमें से कोई नहीं। Right answer Srinivas. Next question, स्वर संधि का उदाहरण है। संधि कितने तरह के होते हैं? अभी मैंने बताया, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो इसमें कौन स्वर संधि का उदाहरण है? ठीक है, पिछले क्वेश्चन में पूछा था कि नहीं है, तो इसमें पूछा है कि है, तो जो है है वो है वधुस्त, वधु त सव, वधुत्व, वधुधन उत्सव, उसी को कंबाइन कर दिया है वधुत्व। ललित निबंध है, मछली नाखून क्यों बढ़ते हैं, बहादुर या नौबत खाने में इबादत। तो इसी के साथ लगा ग्राउंड से बाहर छक्का यानी मछली। ओके, देखिए मछली वाला जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा भी वी आई टॉपिक है, यानी चैप्टर है, कहानी है, इससे हरदम क्वेश्चन आता है। नाखून क्यों बढ़ते हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे जो चारों चैप्टर के नाम दिए हैं वो एकदम देख लीजिएगा, हरदम इससे क्वेश्चन आता है। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए है, ऑलरेडी मैंने बता दिया है। आइए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए नौबत खाने में इबादत से ही क्वेश्चन आ गया। नौबत खाने में इबादत पाठ के केंद्र में कौन है? बिरजू महाराज है, बिस्मिल्लाह खां है, जाकिर हुसैन है, या इनमें से कोई नहीं? तो कौन है भाई? बिस्मिल्लाह खां। ये क्या बजाते थे? तो सहनाई बजाते थे। जाकिर हुसैन तबला बजाते थे, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वनाम का भेद है, इनमें से कौन सर्वनाम का भेद है? संबंधवाचक, द्रव्यवाचक, व्यक्तिवाचक या भाववाचक?
तो कौन है? संबंधवाचक, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, तीन बेटे की माँ है, मगमा, सीता, लक्ष्मी या Pampati? Pampati. Right answer is option number B, Sita. Okay next, ये सीता राम लक्ष्मण वाली राम जी की वाइफ नहीं है, दूसरी है। नेक्स्ट, नहीं तो आप लोग बोलेंगे कि सीता जी के तो दो बेटे थे, लव और कुश, आप तीन कहीं बता रहे हैं। आइए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में सर्वनाम है, ऑप्शन वह, अच्छा, मोहन या माता पिता। देखिए अच्छा तो गुण बता रहा है तो ये विशेषण हो गया, मोहन नाम है तो ये संज्ञा हो गया, माता पिता ये इसी तरफ नहीं बच्चा, ऑप्शन ए। और आपको पता ही है जो संज्ञा के जगह पे प्रयुक्त होता है वो क्या होता है? सर्वनाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामधारी सिंह दिनकर रचित पाठ है, मतलब रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा जो चैप्टर रचा गया है इन चारों में से कौन है? चैप्टर का नाम है हिरोशिमा, जनतंत्र का जन्म, भारत माता या मछली। राइट आंसर जनतंत्र का जन्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वंद्व समास कौन सा है जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं? तो कौन सा हो जाएगा? दिन और रात, यानी दिन रात दोनों शब्द प्रधान होते हैं, उसे बोलते हैं द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण है। द्रव्य देखिए किससे इंडिकेट हो रहा है, तो किससे इंडिकेट हो रहा है यार? तेल, तेल द्रव्य ही ना है, गुच्छा तो अंगूर का गुच्छा उसमें द्रव्य है, शहर से कोई मतलब ही नहीं है, कक्षा में द्रव्य थोड़ी होता है। बच्चा ऑप्शन भी उड़ा दीजिए। सरहपाद की कृति है दोहा कोश, पृथ्वीराज रासो, मृच्छकटिकम या मेघदूत। तो राइट आंसर दोहा कोश। पृथ्वीराज रासो किसका है? चंद्रवरदाई का। मृच्छकटिकम मेघदूत कालिदास। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबा साहब अंबेडकर यानी जिसे भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये आजकल बहुत ट्रेंड पे है, याद रखिएगा। तो कहाँ हुआ था? Madhya Pradesh. Okay next question, कविता नहीं है, इन चारों में से कौन कविता नहीं है? तो नौबत खाने में इबादत तो कविता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी तरह भी डायरेक्ट पूछ देगा आपको कि देखेगा, चेक कर रहा है कि कौन लड़का सिंसियर होकर पढ़ाई किया है कौन नहीं किया है। अगर आप किए हैं तो आप आराम से क्वेश्चन को करते जाएंगे, मात्र पचास क्वेश्चन ही करना है, सौ में से सौ में से मात्र पचास ही एमसीक्यू आपको करना है। आइए, रामधारी सिंह दिनकर का जन्म खाली स्थान जिले में हुआ था, जमुई, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय या सीतामढ़ी? तो राइट आंसर बेगूसराय यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन विशेषण का भेद नहीं है? ठीक है, विशेषण का भेद नहीं है पूछा है। तो देखिए गुणवाचक ऑलरेडी है, परिमाणवाचक है भी, संख्यावाचक भी है, और प्रविशेषण ये जो है ये विशेषण का भी गुण बताता है, जिसे विशेष से बोलते हैं, पीछे मॉडल में भी मैंने बताया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, तार सप्तक का संपादन किया किसने? इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए ही होगा, ठीक है, घबराना नहीं है, एकदम क्वेश्चन इजी आएगा। और सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको नोटिफिकेशन बेल से कोई फ़ायदा नहीं है और आपको वीडियो का कोई नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मजाक कर रहे थे। तार सप्तक का संपादन किसने किया था? तो तार सप्तक का संपादन अज्ञेय ने किया था। इनका पूरा नाम मैंने बताया था, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय। नेक्स्ट क्वेश्चन, खोखा के दांत किसने तोड़े? मदन ने, मदन के दोस्तों ने, सेन साहब ने या गिरधर ने? तो किसने तोड़े थे? मदन ने, ठीक है। जारशाही में थी कौन? सोवियत रूस, फ्रांस, नेपाल या चीन? जार निकोलस द्वितीय का नाम सुने हैं, इतिहास में पढ़े होंगे आप लोग, नहीं पढ़े हैं तो कोई बात नहीं है, जाने दीजिए, आप क्या कीजिएगा पढ़ के। सोवियत रूस, ठीक है, जारशाही, जार निकोलस द्वितीय, तृतीय, ये सब वहाँ के राजा रानी से समय वो राजा थे, ठीक है, रानी नहीं राजा थे। तो 50 एमसीक्यू हमारा कंप्लीट हुआ। कमेंट में बताइए आपने खुद से कितना सही किया है, और जहाँ तक हो सके अपने दोस्तों के साथ ये शेयर करना है, और भगवान से आशीर्वाद मांगिए कि मेहनत सफल हो, और हमारा भी और आपका भी। हम भी आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, आप अपने लिए मेहनत कर रहे हैं। ओके, तो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में जहाँ तक संभव हो सके। और अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।